हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Desi Profit Talk. और आज हम बात करने वाले एक सब्सक्राइबर, उन्होंने हमसे कमेंट करके पूछा हुआ है कि बंधन बैंक से उनको 10 लाख रुपए का होम लोन लेना है, वो भी 10 सालों के लिए, तो आपकी महीने की ईएमआई क्या बनेगी। और आपको बताएंगे कि बंधन बैंक में होम लोन का रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या चल रहा है, यहाँ पे जो है कौन कौन सी स्कीमें चलती है जिसके थ्रू आप यहाँ से होम लोन ले सकते हो। तो डिटेल में इंफॉर्मेशन जानने के लिए वीडियो को पूरा आखिर तक वॉच करेगा। तो चलिए आज शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे देख लेते हैं कौन कौन सी स्कीमें चलती हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे होम लोन की कुछ चार स्कीमें चलती हैं टोटल। यहाँ पे सबसे पहली जो स्कीम है जो कि है सुरक्षा होम लोन, जो कि quick and easy home loan process वगैरह रहता है इस स्कीम में। जो सेकंड स्कीम है वो है कि सजावट होम लोन को अगर आपको अपने घर में रिनोवेशन रिपेयर वगैरह कराना है उसके लिए आप इस स्कीम के थ्रू होम लोन ले सकते हो। उसके बाद आता है आपका सुआवास होम लोन। ये आपका पक्का और semi-pakka houses के लिए होता है जिनकी कोई रेगुलर सैलरी नहीं होती है, तो वो लोग इस स्कीम के थ्रू यहाँ से होम लोन ले सकते हैं। उसके बाद आता है सुविधा होम लोन। होम लोन में आपको बेनिफिट ये मिलेगा कि आपको यहाँ पे कोई भी इनकम प्रूफ दिखाने की जरूरत नहीं है। अगर आपके पास इनकम प्रूफ नहीं है तो आप इस स्कीम के थ्रू ले सकते हो, बस आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है थोड़ा सा हाई देखने को मिलेगा स्कीम में। चलिए अब एक एक स्कीम के बारे में डिटेल में देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम आते हैं यहाँ पे सबसे पहली जो स्कीम है जो है आपकी सुरक्षा होम लोन। इस होम लोन स्कीम में आपको देख लेते हैं क्या फीचर्स वगैरह मिलेंगे। तो यहाँ पे आपको अगर आपको कोई घर बाई करना है, कंस्ट्रक्शन कराना है, एक्सटेंशन कराना है अपने घर में, तो आप यहाँ से होम लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे इनकम प्रूफ की आपकी रिक्वायरमेंट होगी। फिर यहाँ पे जो है आपकी प्रॉपर्टी वैल्यू का जो है 90% तक का लोन जो है वो यहाँ पे आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। मिनिमम यहाँ पे आप पांच साल के लिए होम लोन ले सकते हो और मैक्सिमम यहाँ पे 30 साल के लिए आप होम लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। रेट एंड चार्जेस क्या है, जैसे कि बताया रेट ऑफ इंटरेस्ट, तो मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट जो स्टार्टिंग होगी 9.15 होगी और मैक्सिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट 13.32% तक जाएगा। अभी जो इतना डिफरेंस है ये आपका डिपेंड करेगा आपके क्रेडिट स्कोर पे। जितना आपका क्रेडिट स्कोर अच्छा होगा उतना ही आपको लो से लो इंटरेस्ट रेट पर बैंक जो है होम लोन प्रोवाइड करेगी। तो अब चलिए देख लेते हैं जो सब्सक्राइबर ने पूछा था कि उनको जो है 10 लाख का होम लोन चाहिए, तो हमने जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मान लिया वो यहाँ पे मिनिमम वाला मान लिया जो कि है 9.15%। तो यहाँ पे हम आ गए बेस्ट ईएमआई कैलकुलेटर पे। सबसे पहले हम यहाँ पे अमाउंट डाल देते हैं, हमको 10 लाख का लोन अमाउंट लेना है। रेट ऑफ इंटरेस्ट जो मिनिमम है यहाँ पे 9.15 है जो कि हमने मिनिमम वाला ही ले लिया। लोन टेन्योर हमें देना है 10 सालों के लिए, मैक्सिमम आप यहाँ से होम लोन 30 साल के लिए ले सकते हो। तो 10 लाख का लोन 10 साल के लिए लेते हैं 9.15 के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर, तो आपकी मंथली ईएमआई बनेगी बारह हजार सात सौ उनचास रुपए। इंटरेस्ट आपको पे करना पड़ेगा पांच लाख उनतीस हजार आठ सौ अड़सठ रुपए। टोटल पेमेंट आपको करनी होगी पंद्रह लाख उनतीस हजार आठ सौ अड़सठ रुपए। इस तरीके से आप चेकआउट कर सकते हो कि अगर आप 10 लाख रुपए का होम लोन लेते हो बंधन बैंक से तो आपकी महीने की ईएमआई और टोटल इंटरेस्ट आपको कितना पे करना पड़ेगा। इस तरीके से आप डिटेल से जो इन्फॉर्मेशन इस ईएमआई कैलकुलेटर पे देख सकते हो। यहाँ पे होम लोन के अलावा पर्सनल लोन, कार लोन, इनका भी जो है मंथली ईएमआई आप डिटेल से कैलकुलेट करके देख सकते हो। तो इस वेबसाइट का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार जाके जरूर चेकआउट करिएगा। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं रेट और चार्जेस जो हमने देख लिया, अब Eligibility देख लेते हैं क्या रिक्वायर होती है। तो मिनिमम एज अप्लाई करने की यहाँ पे 21 साल है, मैक्सिमम जो है 75 ईयर की एज तक जो है आप लोन चुकाते हो। इसका मतलब ये होता है कि मान लीजिए आपकी एज अभी 60 साल है तो आप मैक्सिमम जो है 15 साल तक ही होम लोन ले सकते हो यहाँ से। ऐसे आपकी उम्र मान लीजिए 50 साल है तो 50 साल है तो आप मैक्सिमम 25 साल के लिए यहाँ से होम लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब यहाँ पे देख लेते हैं डॉक्यूमेंट क्या रिक्वायर होते हैं। तो डॉक्यूमेंट तो लगभग सारी स्कीमों में सेम ही रिक्वायर होते हैं। तो सैलरी के लिए सबसे पहले देख लेते हैं, लोन एप्लीकेशन जो है फॉर्म देना पड़ेगा विद फ्रेश फोटोग्राफ। यहाँ पे प्रोसेसिंग जो चार्जेस होंगे वो आपको चेक के थ्रू देने पड़ेंगे। फिर यहाँ पे जो है यहाँ पे कस्टमर रिलेशनशिप फॉर्म या जो है यहाँ पे देना पड़ेगा आपको, photo ID proof, address proof, age proof, ये तीन डॉक्यूमेंट जो आपको केवाईसी डॉक्यूमेंट देने पड़ेंगे। उसके अलावा सैलरी स्लिप लास्ट थ्री मंथ का, लेटेस्ट पीएफ स्टेटमेंट और फॉर्म 16 ये आप दिखा सकते हो। और फॉर्म 16 अगर आपके पास नहीं है तो आईटीआर भी आप दिखा सकते हो लास्ट थ्री ईयर का। उसके बाद आपने जो भी इन्वेस्टमेंट वगैरह करके रखी है उसकी आपको फोटोकॉपी, लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसीज की फोटोकॉपी, उसके अलावा बैंक अकाउंट स्टेटमेंट, जिस जिस भी अकाउंट में आपकी सैलरी वगैरह क्रेडिट होती होगी तो उसका लास्ट सिक्स मंथ का बैंक अकाउंट स्टेटमेंट आपको दिखाना पड़ेगा। अब यहाँ पे जो सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल है उनके लिए क्या डॉक्यूमेंट, तो सेम जो है यहाँ तक डॉक्यूमेंट आपके लगेंगे केवाईसी तक। उसके अलावा यहाँ पे कुछ अदर डॉक्यूमेंट है जैसे कि copy of audited balance sheet हो गया लास्ट थ्री ईयर का, आईटीआर आपको दिखाना पड़ेगा लास्ट थ्री ईयर का। उसके अलावा जो है अपनी इन्वेस्टमेंट लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसीज की डिटेल दिखानी पड़ेगा और bank account statement last six month का यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। तो ये देखिए कुछ डॉक्यूमेंट रिक्वायर होते हैं यहाँ पे अगर आप बंधन बैंक से होम लोन लेना चाहते हो इस स्कीम में। अब जो नेक्स्ट स्कीम आती है इनकी वो हम देख लेते हैं उसके बारे में, तो जो कि है सजावट होम लोन, जो कि आप अपने घर में रिनोवेशन रिपेयर वगैरह के लिए यहाँ से लोन ले सकते हो। इसमें आपको क्या फीचर्स वगैरह मिलेंगे, तो देखिए यहाँ पे रेनोवेशन और रिपेयर कराना है, आपका कोई जो है एग्जिस्टिंग घर है उसमें आपको रेनोवेशन और रिपेयर कराना है, पेंटिंग करानी है, प्लम्बिंग का काम कराना है, तो इन सब के लिए आप यहाँ से इस स्कीम के थ्रू लोन ले सकते हो। यहाँ पे आपके जो भी रिपेयर कॉस्ट आएगी तो उसका जो है 80% तक का लोन जो है यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा। मान लीजिए आप जो है पूरा जो कॉस्ट है वो आपको 10 लाख रुपए लगेगा, उसमें 10 लाख का जो 80% है जो कि होता है 8 लाख रुपए, वो बंधन बैंक जो है आपको प्रोवाइड कर देगा। मिनिमम आप यहाँ से 5 साल के लिए ले सकते हो इस स्कीम में और मैक्सिमम 15 साल के लिए लोन ले सकते हो इस स्कीम में। रेट एंड चार्जेस क्या लगेंगे, तो यहाँ पे भी रेट ऑफ इंटरेस्ट सेम है, 9.15 से स्टार्टिंग है, 13.32% तक जाता है और यहाँ पे क्रेडिट स्कोर पे आपका डिपेंड करेगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रिक्वायर होता है, तो वही मिनिमम एज अप्लाई करने की 21 साल है, मैक्सिमम जो है 75 ईयर की एज तक जो है आप यहाँ से लोन चुका सकते हो। अब हम आपको बताने वाले एक ऐसी वेबसाइट के बारे में जहां से आप लोन के ऑफर वगैरह चेकआउट कर सकते हो। ये वेबसाइट है, यहाँ पे आप डिटेल में देख सकते हो। अगर आपको होम लोन की अपनी एलिजिबिलिटी चेकआउट करनी है कि आपकी मंथली सैलरी के हिसाब से आप कितना यहाँ से होम लोन वगैरह ले सकते हो, तो आप एलिजिबिलिटी अपनी यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। कुछ पर्सनल लोन, होम लोन के ऑफर चल रहा है, क्रेडिट कार्ड के ऑफर चल रहे हैं जिसको आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो, इंश्योरेंस के ऑफर चल रहे हैं जिसको आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। उसके अलावा आपको हर बैंक का होम लोन हो गया, पर्सनल लोन हो गया, कार लोन हो गया, टू व्हीलर लोन हो गया, एजुकेशन लोन हो गया, सेविंग अकाउंट, क्रेडिट कार्ड, इन सब के आपको ऑफर वगैरह के लिंक इस वेबसाइट पर मिल जाएंगे। तो इस वेबसाइट पर जो है चेकआउट करना मत भूलिएगा, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब जो हम तीसरी स्कीम के बारे में देखेंगे बंधन बैंक में जो होम लोन की चल रही है, जो कि है आपकी सुआवास माइक्रो होम लोन, जो कि जो छोटे किसानों वगैरह के लिए है, जिनका जो है जो पक्का मकान नहीं होता है, तो वो लोग जो है इस स्कीम के थ्रू यहाँ से होम लोन ले सकते हैं। अब इसमें क्या है, ये जो है micro-banking borrowers के लिए, जिसमें आपको कंस्ट्रक्शन के लिए पक्का और semi-pakka houses के लिए जो है यहाँ पे होम लोन प्रोवाइड किया जाता है। ये बोथ जो है salaried और non-salaried इंडिविजुअल के लिए ये स्कीम है। यहाँ पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका लगता है मिनिमम तेरह परसेंट होगा और मैक्सिमम पंद्रह परसेंट से, और डॉक्यूमेंट भी आपके जो है सेम डॉक्यूमेंट यहाँ पे लगेगा। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं चौथी और आखिरी की स्कीम, जिसके बारे में देखेंगे सुविधा होम लोन। अब इसमें आपको होम लोन मिलता है विदाउट इनकम प्रूफ। तो यहाँ पे आपको फीचर्स वगैरह क्या मिलेंगे, देखिए कोई भी फॉर्मल इनकम प्रूफ रिक्वायर नहीं है। अब यहाँ पे जो आपकी इनकम कैलकुलेट होगी वो डिपेंड करेगा कि आप जो है जॉब वगैरह कैसे करते हो, एप्लीकेंट की कैश फ्लो कैसी है, तो उस पर डिपेंड करेगा। यहाँ पे भी आप परचेज, कंस्ट्रक्शन और एक्सटेंशन के लिए यहाँ से लोन ले सकते हो। यहाँ पे भी आप property cost का 90% तक का जो लोन आया आपको मिल जाएगा। मिनिमम पांच साल, मैक्सिमम तीस साल के लिए आप यहाँ से होम लोन ले सकते हो। रेट एंड चार्जेस यहाँ पे क्या लगेंगे, तो यहाँ पे भी नाइन पॉइंट वन फाइव से स्टार्टिंग होगी, thirteen point three two percent तक यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट जाता है। Eligibility क्राइटेरिया का तो मिनिमम एज अप्लाई करने की इक्कीस है, मैक्सिमम सेवेंटी फाइव ईयर की एज तक जो है आप लोन चुका सकते हो। डॉक्यूमेंट देखिए आपके सेम ही जो है रिक्वायर होंगे, बस यहाँ पे आपको जो है इनकम का डॉक्यूमेंट अगर आपके पास नहीं है तो आप इस स्कीम के थ्रू यहाँ से होम लोन ले सकते हो। तो ये देखिए टोटल चार स्कीमें चलती हैं यहाँ पे, सुविधा होम लोन हो गया, सुआवास होम लोन हो गया और सजावट होम लोन हो गया, उसके अलावा यहाँ पे सुरक्षा होम लोन हो गया। तो ये देखिए हमारी इंफॉर्मेशन है कि बंधन बैंक से अगर आपको होम लोन लेना है तो यहाँ पे टोटल चार स्कीमें चलती हैं। आप जो है जिस भी टाइप का आपको यहाँ पे होम लोन रिक्वायर है आप यहाँ से होम लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। और ऑफर वगैरह अगर आपको चेकआउट करने हैं तो यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हो, यहाँ पे ऑफर वगैरह के लिंक जो है आते रहते हैं। तो इन्फॉर्मेशन अगर आपको हमारी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमें आप कमेंट करके बता सकते आगे आप किस लोन के बारे में हमसे डिटेल में जानना चाहते हो तो हमारे किसी भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।